की बार मोदी सरकार, अब की बार मोदी सरकार। मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है।
नमस्कार, मैं हूं रंजना दुबे और बंसल न्यूज में आप सभी का स्वागत है। राजधानी भोपाल में भोपाल लोकसभा सीट बीजेपी का सबसे मजबूत गढ़ है और भोपाल लोकसभा सीट सबसे ज्यादा सुरक्षित भी मानी जाती है। इस सीट में युवा जहां निर्णायक भूमिका में होते हैं, महिलाएं जहां निर्णायक भूमिका में हैं, वहीं अल्पसंख्यक वर्ग का जो वोटर है वो भी बड़ी संख्या में है और यहां पर सरकार बनाने में उनकी भूमिका भी बेहद महत्वपूर्ण है। इस बार अल्पसंख्यक वर्ग का जो वोटर है किसके साथ जाएगा, किसके साथ नहीं जाएगा और विकास को लेकर उनकी क्या उम्मीदें। इस वक्त हमारे साथ मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, उन्हीं से बात करेंगे कि आखिर इस बार जो प्रत्याशी मैदान में है उनमें से वो किसको लेकर ज्यादा संजीदा हैं और उनकी उम्मीदें क्या हैं। आप भोपाल लोकसभा सीट पर जो दोनों प्रत्याशी हैं उनको लेकर आपके मन में क्या है, कितनी उम्मीदें हैं, विकास का खाका किस दिशा में जाएगा, उसको लेकर आप लोगों ने क्या सोचा है?
हम लोगों ने ये सोचा है कि Madhya Pradesh के अंदर अगर भोपाल के अंदर कोई सीट है तो मैं समझता हूँ बरसा बरस के बाद एक ऐसे आदमी को सीट दी गई है जो कि हमारे भोपाल के भोपाली हैं, आलोक शर्मा जी। और हमें उम्मीद है कि ये भोपाल जो है इतना डेवलप होगा जो 20 साल में डेवलप नहीं हुआ। अगर इनको जिताया गया और हम लोग दिल से जिताएंगे तो ये भोपाल बहुत डेवलप हो जाएगा।
अल्पसंख्यक वर्ग का वोटर्स तो हमेशा ऐसा कहा जाता है कि बीजेपी के साथ नहीं जाता है, लेकिन अब इस सोच अगर आप लोगों की बदली है प्रत्याशी को लेकर या फिर बीजेपी के साथ जाने को लेकर, तो ये बदलाव कैसे हुआ, क्यों आया?
मैडम क्या है कि आलोक शर्मा जी से हम लोग जो है मुसलमान बहुत जुड़े हुए हैं यहाँ पर पहले से, और वे आलोक शर्मा जी और विकास पुरुष के नाम से जाने जाते हैं। महापौर रहते भी उन्होंने बहुत अच्छे काम करे हैं और हमें आशा ही नहीं, पूरी उम्मीद है कि आलोक शर्मा जी जो है भोपाल के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे।
जी, विकास को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं कि क्या होना चाहिए अभी राजधानी भोपाल में, पुराने शहर में?
देखिए मैडम, ये हम भोपाल वासियों का सौभाग्य है कि भारतीय जनता पार्टी ने बरसों बरस बाद आज आलोक आलोक शर्मा जी के रूप में एक शानदार उम्मीदवार भोपाल वासियों को दिया है। हम पुराने भोपाल में निवास करते हैं। सबसे ज़्यादा चिंता और सबसे ज़्यादा अगर कोई गंदगी है तो पुराने आलोक शर्मा जी के सांसद बनने के बाद एक बात को हमें पूरी उम्मीद है कि पुराने भोपाल का चहुमुखी विकास होगा और हमारा जो पुराना भोपाल है एक आदर्श भोपाल के रूप में विकसित होगा।
तो आपको जो कांग्रेस कैंडिडेट है उनसे कोई उम्मीदें नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं आलोक शर्मा, सिर्फ उन्हीं से बस उम्मीदें और आपको लग रहा है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का समाधान भी करेंगे?
देखिए, कांग्रेस ने जो उम्मीदवार दिया है उन्हें तो हमने पहली बार ही देखा है। हम भोपाल के रहने वाले हैं और आलोक शर्मा जो हैं वो बर्रूगढ़ भोपाली जिसे कहते हैं, भोपाल में ही पैदा हुए। एक भोपाल के आदमी को टिकट दिया पार्टी ने, पार्टी का स्वागत है और आलोक शर्मा भोपाल के विकास के लिए पूरा खरा उतरेंगे। मुस्लिम समाज उन्हीं के साथ है।
वैसे पहले से ये जो धारणा है वो बनी रही कि जो अल्पसंख्यक वोटर्स या मुस्लिम वर्ग का जो वोटर है वो कांग्रेस के साथ ही है, तो इस बार अगर ये जो वोट खिसक रहा है बीजेपी के पास जा रहा है, तो इसकी बड़ी वजह क्या आप समझेंगे या समझाएंगे?
जी हाँ, हम मानते हैं कि पिछले सभी लोकसभा चुनाव में चाहे जो भी खड़ा हुआ हो यहाँ से, दिग्विजय सिंह को भी कांग्रेस मुस्लिमों ने भर के वोट दिया, उससे पहले जो खड़े हुए हों सुरेश पचौरी, मगर सब सभी आज तक जिन लोगों को दिया, हारने वाले लोगों को मुस्लिम समाज ने वोट दिया। अब पहली बार ऐसा हुआ है कि लोगों को लगता है कि एक हमारे पुराने भोपाल का नुमाइंदा खड़ा हो रहा है, तो हम लोग मुसलमानों ने भी एक सोच बनाई है कि इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी को समर्थन करेंगे और आलोक शर्मा जी को लोकसभा पहुंचाकर भोपाल के विकास में भागीदारी बने।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन की वजह से या जो विकास वो जो कर रहे हैं उसकी वजह से ये बदलाव हुआ है, या सिर्फ आपके जो प्रत्याशी आपके करीब है इस वजह से ये बदलाव देखने को मिल रहा है?
नहीं, जहाँ तक मोदी जी का सवाल है, उनका तो आकर्षण लोगों के बीच में मौजूद है, बरकरार है, क्योंकि जिस प्रकार से इस देश के प्रधानमंत्री ने जो कार्य किए हैं पूरे देशवासियों के लिए और सभी समुदायों को लेकर, किसी में कोई किसी का पक्षपात नहीं, हिंदू हो मुसलमान हो, सारी योजनाओं का लाभ सारे सम, सभी धर्म के लोगों को मिल रहा है। मोदी जी की तरफ से तो ये बात क्लियर हुई। दूसरी बात ये कि हमारे जो आलोक शर्मा जी हैं, ये पहली बार हुआ है कि कोई ओरिजिनल भोपाली को पार्टी ने खड़ा किया है। और आलोक शर्मा जी का जिस प्रकार का जो एक कार्य करने का जो तरीका है, वो यानी निरंतर पब्लिक के बीच में रहते हैं। जिस प्रकार तो महापौर बने तो भोपाल में जो आज कुछ दिख रहा है वो उन्हीं की बदौलत है। तो मुझे ऐसी उम्मीद है कि आलोक शर्मा जी अगर संसद तो बनना ही है उनको, हमारे लोगों की ये प्रयास है कि कितने ज़्यादा वोटों से जीते हैं। हमारा इस लोगों का आकलन है कि सात आठ लाख वोट से वो जीतने जा रहे हैं और ये हाँ जी बिल्कुल लीड ज़्यादा होगी और ये पहली बार ऐसा होगा कि कोई बर्रूकट यानी भोपाली के नाम से जाना जाएगा।
अच्छा, ये तो कह रहे हैं बर्रूकट भोपाली के नाम से जानेंगे, लेकिन ये जो मुस्लिम वर्ग की धारणा हमेशा ही रही, जैसा अभी मैंने इनसे भी किया था कि पीएम मोदी के आप फैन हैं या फिर यहाँ पर जिस तरीके से अभी जो योजनाएं चल रही है उसका ज्यादा असर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है?
नहीं, डेफिनेटली देखिए, मोदी जी ने जो एक नारा दिया था उसको उन्होंने सच करके बताया। उन्होंने कहा था सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास, तो आज उन्होंने मुसलमानों का विश्वास जीता है। आज कोई भी योजना हो, प्रधानमंत्री आवास योजना हो या अन्य योजना हो, आज सबको राशन मिल रहा है। आज मोदी जी के आने के बाद पहली बार पूरे दुनिया को ये लगा है कि भारत एक मजबूत देश, हमारे पड़ोस से हम लोग परेशान थे, आज पड़ोसी देशों के ऊपर अगर कंट्रोल किया तो मोदी जी ने किया। तो मोदी जी के व्यक्तित्व से भी लोग मुतासिर हुए हैं। और आज मुस्लिम समाज के अंदर अब जो एक भय था, देखिए कांग्रेस हमेशा डराती थी कि भारतीय जनता पार्टी आ जाएगी, अगर ये देश में आ जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। आज दंगा नहीं है, आज दस साल की सरकार में मोदी जी की कोई दंगा नहीं है, इससे बड़ी क्या बात होगी। मुसलमान क्या चाहता है? शांति चाहता है, सुकून चाहता है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
इन्होंने कहा कि मुसलमान न दंगा चाहता है ना बंटवारा चाहता है, शांति और सुकून चाहता है, लेकिन इससे पहले तमाम तरह की बातें थी, डर पैदा किया गया था, इन्होंने कहा वो डर खत्म हो गया है। तो आप क्या कहना चाहेंगे इस चीज को लेकर कि प्रधानमंत्री सबको साथ लेकर चल रहे हैं?
निसंदेह वो तो प्रधानमंत्री का कहना ही है कि सबका साथ सबका विकास, और पिछले दस साल में कहीं लड़ाई झगड़ा दंगा किसी तरीके की चीज़ें नहीं हुई। और भोपाल के संबंध में मैं ये कहना चाहता हूँ कि भोपाल में बहुत समय के बाद हालांकि लोकसभा के सभी हमारे जो सांसद बनते थे सभी काम करते थे, लेकिन क्योंकि हमारे जो आलोक शर्मा जी हैं पुराने भोपाल के, तो पुराना भोपाल का मतलब खाली उत्तर विधानसभा नहीं है, पुराने भोपाल का मतलब मध्य विधानसभा और नरेला और जो मुस्लिम बहुल क्षेत्र जो कहलाता है, यहाँ पर छः से सात लाख आठ लाख मुस्लिम वोटर हैं। वो क्योंकि आलोक शर्मा जी हमेशा से जब पार्षद रहे जब भी काम किया, महापौर रहे तब भी उन्होंने बहुत काम किया और मुसलमानों के ज़्यादातर काम जो है भोपाल के अंदर अगर कोई नेता करता है तो वो आलोक शर्मा करते हैं। इसलिए मुसलमानों ने तय किया इस बार कि बहुत दूर भागते थे, लेकिन इस बार पूरे थोक के भाव में पूरे थोक के थोक मुस्लिम वोट उनको इस बार देने वाले।
थोक के वोट तो इस बार आलोक शर्मा इन्होंने कह दिया साफ साफ कि उनको ही मिलने वाले हैं, लेकिन मुसलमानों को लेकर जो धारणा हमेशा रही थी, तो इस बार यही मैं आपसे सवाल करना चाहूंगी कि आप लोग पीएम मोदी के फैन हैं या फिर उनके काम के फैन हैं या फिर उनका जो विजन है काम को लेकर, विकास को लेकर, उसके आप लोग फैन हैं?
देखिए, जब से केंद्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है तब से हम ये देख रहे हैं मुल्कगीर पैमाने पर अमन शांति का पैगाम जो मोदी जी के माध्यम से दिया जा रहा है और विकास की लहर जो पूरे मुल्क में पूरे देश के अंदर चल रही है, वो उससे प्रभावित होकर मुल्कगीर पैमाने पर मुसलमानों ने, जहाँ तक मैं समझता हूँ, इस बात का फैसला किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा बहुमत के साथ हम भाजपा के प्रत्याशियों को जिताएंगे। और भोपाल, भोपाल एक ऐसा गंगा जमुना जमनी तहजीब का गहवारा रहा है। यहाँ पर तमाम मज़ाहिब के लोग, तमाम समाज के लोग, तमाम बरादर के लोगों ने इस बात का फैसला किया है कि भोपाल का प्रत्याशी लोकल प्रत्याशी है, हम इनको आज बधाई के साथ चुनाव में विजय दिला रहे हैं।
ये तो विकास को लेकर आप लोगों ने क्या सोचा है, भोपाल में अभी किन चीजों की दरकार है, कहाँ विकास होना चाहिए? चलिए ये सारी बातें हो गई कि आप लोग किसके साथ हैं किसके साथ नहीं है।
भोपाल तो भोपाल में तो ज़्यादातर जगहों पे विकास है ही। जैसे आलोक शर्मा जी महापौर थे तो उन्होंने काफ़ी जगहों में विकास किया। सूखे सेवनिया के ऊपर आपने देखा होगा कि वहाँ पे डंप यार्ड बना हुआ था, कचरा लोग फेंकते थे वहाँ पे। आज देखिए वहाँ पे पार्क बना है, स्मार्ट सिटी पार्क भी वहीं पे आ रहा है।
अभी और क्या चाहते हैं?
अब यही कि रोड वगैरह की व्यवस्था सुधारी जाए उत्तर विधानसभा में, है ना।
एजुकेशन, स्वास्थ्य और इन सबको लेकर भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको लेकर आप लोग क्या चाहते हैं कि राजधानी भोपाल में शिक्षा, स्वास्थ्य और खास करके पुराने शहर में क्या विकास होना चाहिए?
पुराने भोपाल में आपने देखा होगा यहाँ फ्लाई ओवर पहले ट्रैफिक की बहुत समस्या थी, वो ट्रैफिक की समस्या ख़त्म हो गई। अभी हम लोगों की डिमांड ये है, माननीय आलोक शर्मा जी संसद बनने जा रहे हैं तो हमारा भोपाल टाकीज जो है वो ये चौराहे पे जो है बहुत जाम रहता है, भारत टाकीज के चौराहे पे जाम रहता है, रेलवे स्टेशन जाने के लिए जो है काफ़ी दिक्कत होती है। तो हम ये चाहते हैं कि माननीय संसद जो बनने जा रहे हैं आलोक शर्मा जी, उनसे है कि वो ये जो है हमको जो है इन्होंने इतने ओवर ब्रिज दिए हैं भोपाल में, भोपाल में जो है और भी जो है भोपाल टाकीज और ऐसे ब्रिज दें।
आपको लगता है कि नेता आते हैं पांच साल के बाद उतनी सक्रियता नहीं रहती जब वो जीत कर चले जाते हैं, तो आप चाहते हैं कि इस बार सक्रियता हो या फिर एक ऐसा प्रत्याशी आपके यहाँ पर आप, आपको कौन सा मिला है जो लगातार आपके बीच आता रहा?
भोपाल के अरमा आलोक शर्मा जी हमें जो मिले हैं या ये वही प्रत्याशी जो गलियों के भोपाल के भर्रूकट पट्टियों पर बैठने वाले, जो पार्षद से लेके आज सांसद तक पहुँचे हैं, क्योंकि इन्होंने हर समाज का सहयोग करा, हर समाज का साथ दिया है। हम मुस्लिम लोग अगर उनके साथ जुड़े हैं तो उनके काम कार्य से जुड़े हैं। महापौर में जब वो थे उन्होंने हर जगह अपना काम करा, जबकि उत्तर विधानसभा हमारा विधायक नहीं था, पर वो सारा काम वही करवाते थे, क्योंकि इस जैसा हमें आज तक सांसद नहीं मिला है और विजय जीत होगी।
आप इस बनेंगे, आपको चुनने वाले हैं।
हम चुनने वाले हैं और सात से आठ लाख पार करेंगे और उससे जीत विजय होगी। जी।
तो आप, आप लोग क्या सोच, आप, आपकी थिंकिंग क्या है इस क्षेत्र में विकास को लेकर, प्रत्याशी को लेकर, जो एक जो एक ऐसी चीजें बनाए, एक ऐसा एग्जाम्पल सेट करे कि वो आने वाले कई प्रत्याशियों के लिए भी एक नज़ीर बने?
आलोक शर्मा जी तो वैसे ही विकास पुरुष हैं और उनका एग्जाम्पल सेट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी कर चुके हैं। महापौर रहते हुए उन्होंने जो विकास करे हैं वो ऑलरेडी एग्जाम्पल हैं और सात आठ लाख वोट से जीत कर जब वो सांसद बनेंगे तो एक नया ही इतिहास रचेंगे और ऐसे सांसद बनेंगे जो आज तक जब से लोकसभा बनी है तो कोई भी ऐसा सांसद नहीं बना है जो आलोक शर्मा काम करके बताएंगे। और अब की बार 400 पार आलोक शर्मा जी के साथ।
मुस्लिम समुदाय हमेशा ऐसा कहा जाता है कि कांग्रेस के साथ ही रहता है, लेकिन ये सारी चीज़ें जो अभी आप लोगों की इतनी ज़्यादा चेंज हुई हैं, बीजेपी के साथ जाना, पीएम मोदी को पसंद करना, इसके पीछे जो बेसिक चेंजेस हैं वो क्या हैं?
बेसिक चेंजेस ये है कि आलोक शर्मा ने जब महापौर से बहुत काफ़ी विकास करा है, इसके इसको देखते हुए हम मतलब मुसलमान पूरा वोट दे रहे हैं।
पीएम मोदी को लेकर?
पीएम मोदी ने बहुत अच्छा काम करा है, सभी को साथ में लेके काम करा है।
लेकिन अभी जिस तरीके से एक विवाद खड़ा हुआ था कि ये जो कांग्रेस कह रही थी कि अल्पसंख्यकों में हम सारी प्रॉपर्टी बांट देंगे, इसको लेकर भी कई तरह के विवादास्पद बयान जो सामने आए थे।
वो बयान तो कोई बयान ही नहीं है। आलोक शर्मा जी हैं जो कोई उसमें भेदभाव ना मुस्लिम में ना उस पर करते हैं। आज भी मेरी जो भी आसमान में जो हुआ है, मेरी मोदी जी की माँ का इलाज भी हुआ था, मोदी जी ने करा है। जो मोदी जी हैं, मोदी जी का बयान तो है, भाषण, लेकिन विकास तो कर रहा है, विकास कर रहा है।
अच्छा, आपको लग रहा है कि जो बहनों को राशि है, मुस्लिम बहनों को भी मिल रही है, आवास योजना भी मिल रही है और जो आयुष्मान कार्ड से लेकर तमाम योजनाओं का लाभ आप लोगों को मिल रहा है?
जी मैडम, हंड्रेड परसेंट मुस्लिम मुस्लिमों के साथ सभी वर्ग को सभी तरीके का फ़ायदा मिल रहा है, इसमें किसी तरीके का कोई दोराय नहीं है। ये बिला वजह की भ्रामक जो अफवाहें जो कांग्रेस द्वारा फैलाई जा रही हैं ये गलत है। सबका साथ सबका विकास मोदी जी का नारा था और है और रहेगा ये।
अभी जिस तरीके से ये कहा गया था कांग्रेस की तरफ से कि एक पुराना जो वीडियो आया था कि अल्पसंख्यकों को जो प्रॉपर्टी दे देंगे, ये सब चीजें करेंगे, उसके बाद लगातार बयान हुई, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मोदी जी की तरफ से मैं गारंटी लेता हूं और बीजेपी की तरफ से जो विकास और जो काम हुआ है, मुसलमानों के अंदर भ्रम फैलाया जा रहा है कि ये एक तरीके से आतंक बचा देंगे, परेशान कर देंगे मुसलमानों को, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बता दीजिए मुझे, 20 साल के अंदर जब से बीजेपी है कभी दंगे हुए?
आज तक दंगे नहीं, इससे पहले दंगे होते थे। 92 में इतना भयंकर दंगा हुआ था, उसके बाद से जब से बीजेपी ने बागडोर संभाली है कभी दंगा नहीं हो रहा। इतने मुस्लिम जुड़े हैं, ता-, ला तादाद पे जो जुड़े हैं आज इसी वजह से जुड़े हैं कि इस सरकार के अंदर हम लोग रहेंगे। आज हम आलोक भाई की जो बात कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि जिस दिन ये सांसद बनेंगे उस दिन भोपाल ऐसा सुंदर भोपाल हो जाएगा जो 40 साल में नहीं हुआ, वो आज आने वाले सालों में ये सुंदर होने जा रहा है आलोक भाई की ने। तो इसी तरह Madhya Pradesh से लेके पूरे Madhya Pradesh में एक गंगा लहर बनेगी, गंगा जमनी की लहर बनेगी।
तो, मोदी जी के काम से आप लोग प्रभावित हैं और आप चाहते हैं कि मोदी जी का जो विजन है उसी पर लगातार अब देश को आगे बढ़ना चाहिए।
मोदी जी के काम से निसंदेह हम लोग प्रभावित हैं, हम क्या पूरा देश प्रभावित है। उनकी जो गरीबों के लिए योजनाएं हैं, चाहे अन्य योजना हो, चाहे स्वास्थ्य योजना हो, चाहे मुस्लिमों के तलाक का मामला हो, निकाह का मामला हो, जम्मू कश्मीर में धारा 370 का मामला हो, सभी जगह लोग खुश हैं उनकी योजनाओं से।
धारा 370 जो हटी थी उससे आप लोग खुश थे?
बिल्कुल खुश है। आज, आज जाके भारत आज़ाद हुआ, नहीं तो वहाँ पे दो कानून चलते थे कश्मीर के अंदर। आज 370 हटने के बाद एक देश एक कानून का जो नारा था भारतीय जनता पार्टी का, वो सच हुआ। तो ये सच बात है कि 370 हटना चाहिए थी और हट गई। और उन जो वो जो कहते हैं वो करके बताते हैं। मोदी जी का व्यक्तित्व ये कि वो जो कहते हैं वो करके बताते हैं। उन्होंने कहा 370 खत्म करेंगे करेंगे। उन्होंने कहा कि सबका साथ सबका विकास, तो उन्होंने सबको साथ लेके आज काम किया। इसीलिए मोदी जी पे सबको विश्वास है।
हम, हम लोग, हम लोग ही खुश नहीं हैं, पूरा जम्मू कश्मीर, पूरा जम्मू कश्मीर के मुसलमान खुश हैं, क्योंकि आज हम जितने नेशनल चैनल हैं उन पर देखते हैं, जब मुसलमानों को वहाँ के बताते हैं तो वो ये कहते हैं कि आज 370 हटने के बाद में यहाँ पर खुशी का माहौल है, यहाँ पर रोजगार है, यहाँ पर अमन है। इसके पहले वहाँ पर कुछ नहीं था 370 हटने के पहले।
तो ये हमारे साथ राजधानी भोपाल के आ, मुस्लिम वर्ग के लोग हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से प्रभावित है, लेकिन प्रभावित होने की जो सबसे बड़ी वजह है वो यही है, उनका विकास, उनका विजन और सभी वर्गों को एक साथ लेकर चलने का। और यही वजह है कि उन्होंने यही कहा कि 20 सालों में देश विकास के पथ पर ही आगे बढ़ा है, ना तो कहीं कोई दंगा हुआ है और जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने जो निर्णय लिए हैं वो पूरी तरह से जनता के हित में रहे और आगे जो भी निर्णय होंगे वो जनता के हित और विकास को लेकर ही होंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी आलोक शर्मा मैदान में है, उनको लेकर यहाँ पर इन इस वर्ग की जो बातें हैं वो पूरी तरह से खुली हैं और कांग्रेस प्रत्याशी जो अरुण श्रीवास्तव सामने हैं उनको लेकर क्या कुछ कहना है ये तो 4 जून को ही पता चलेगा, लेकिन आज के लिए फिलहाल इतना ही। Madhyaprades और छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए बंसल न्यूज़ Madhyaprades Chhattisgarh. नमस्कार।
अब की बार मोदी सरकार, अब की बार मोदी सरकार, मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है।